कुछ जगह इस कदर रंग भरी होती हैं कि ऐसा लगता है जैसे इन्हें किसी परियों की कहानी से निकाला गया है। क्या आप जानते हैं कि दुनिया में कुछ ऐसी जगह भी हैं जो आपको ये महसूस करने पर मजबूर कर देती हैं कि आपने किसी कहानी की किताब में कदम रखा है? हमारे प्लेनेट पर रंग बिरंगी खूबसूरत जगहें और इनकी हैरान कुन कहानियाँ। So before getting start, please like and subscribe our channel and press the bell icon to get more interesting videos. Number one, Kancamagus highway. Kancamagus highway United States के मशरिकी साहिल पर आती है। यहाँ पत्तों का रंग आम तौर पर सब्ज़ से सुर्ख और पीले रंग के कुछ शानदार रंगों में बदल जाता है। ज़्यादातर सितंबर से अक्टूबर तक लोग पौधों की सैर के लिए जाते हैं। कैंकामेगस हाईवे इंग्लैंड की सबसे शानदार सीनिक ड्राइव है। ख़ास तौर पर मौसम ख़ज़ां के दौरान इस चोटी से चार हज़ार से ज़्यादा गाड़ियाँ इस मशहूर रास्ते के कम अज़ कम एक हिस्से से गुजरती हैं और यहाँ देखने के लिए बहुत सारे पुरकशिश मकामात हैं जो फोटोग्राफी के लिए बेहतरीन जगह है। Number two, meenakshi amman temple. Meenakshi amman temple Madurai और तमिलनाडु इंडिया के कदीम शहर का दिल है। ये एक मजहबी और अफसानवी अलामत है जो 2500 साल पुरानी है। मंदिर के 14 टावर्स हर एक पत्थर के हज़ारों रंग बिरंगे मुजस्समों से ढके हुए हैं, जिनमें जानवरों के देवताओं और राक्षसों को शानदार रंगों में दिखाया गया है। ये मंदिर एक सेंसरी ओवरलोड बनाने के लिए काफ़ी है। हिंदू मत ज़मीन पर इसका सबसे बड़ा वाक़या ये है कि ये मंदिर जनूब मशरकी हिंदुस्तान में रहने वाले तमिल हिंदुओं ने तामीर किया था। ये बुलंद तरीन टावर 170 फीट बुलंद है। इस तारीखी मंदिर को दुनिया के नए सात अजायबात के लिए भी नामजद किया गया था। नंबर थ्री, शांगीय डांगशिया। ये शुमाल मगरबी चीन के सूबा गांसू में शाहराह रेशम के रास्ते पर पाया जाता है। टेक्निकलर पहाड़ों में पीले रंग की पट्टी जानवरों और अफसानवी मखलूक की शक्ल जैसी चट्टानों की खूबसूरती पेश करती है और कहा जाता है कि ये रंग रेत के पत्थर की तहों से आते हैं जो लाखों साल पुरानी हैं। ये रंग बिरंगी लेयर्स मरीख का मंजर पेश करती हैं और कौसे कज़ा के पहाड़ जंगल में कहीं बाहर लेकिन हकीकत में मौजूद हैं। Number four, hall of mosses. Hall of mosses Washington के नेशनल ओलंपिक पार्क में एक मखसूस पैदल सफ़र के रास्ते का नाम है, जो किसी कहानी की तरह खींचे गए बारिश के जंगल में वाक़या है। ये अजीबो गरीब जंगल जाइंट मेपल के दरख्तों के एक दिलकश ग्रूव का मंजर पेश करता है, जहां ये लटकती और बढ़ती हुई काई दरख्तों को नुकसान नहीं पहुंचाती, बल्कि ये इनके लिए ग़िज़ाइयत के तौर पर काम करती है और ये गीली मट्टी दरख्तों की छोटी जड़ें उगाती है। ये जंगल 100 फीट की बुलंदी पर हैरत अंगेज तौर पर मुख्तसर लेकिन खूबसूरत तरीन जगह है। Number five, Kochia hill. Kochia hill अपने खूबसूरत सेक्यूरा ट्रीज के लिए मौसम बहार में पूरा मुल्क गुलाबी बर्फ़ में ढक जाता है। इस आसमानी जलाल की एक झलक देखने के लिए लोग दूर दराज से आते हैं।
ये कोचिया प्लांट्स मौसम गर्मा में स्नोबर के नाम से जाने जाते हैं, लेकिन वेट सीज़न के इख्तिताम पर ये एक गैर मामूली तौर पर शानदार सुर्ख रंग इख्तियार करते हैं, जिसका नाम बर्निंग बुश है। ये फूल ट्रांसपेरेंट ब्लू पेटल्स के नाम से भी मशहूर हैं, जो पहाड़ों पर 800 एकड़ से ज़्यादा रकबे पर फैले हुए हैं। Number six, Kawachi Fuji gardens. Kita Kyushu में एक खूबसूरत परियों की कहानी जैसा आराइशी बेल है, जो अपने दिलकश लटके हुए फूलों और इसकी खूबसूरती समेटने वाली शाखों के लिए मशरकी और मगरबी दोनों बागात में बेहद मकबूल है। ये तकरीबन 20 स्पीसीज के 150 फूलों वाले विस्टेरिया प्लांट्स हैं, जो इस मशहूर रंगीन फूलों की सुरंग को तख्लीक करते हैं। अगर आप इन गिरते हुए विस्टेरिया को देखना चाहते हैं तो क्वाची फूजी गार्डन्स आपको खूबसूरत फूलों की खुशबू की याद दिलाएगा। Number seven, valley of fire. 1935 में वक्फ की गई वैली ऑफ फायर निवाडा का सबसे कदीम और सबसे बड़ा रियासती पार्क है। यकीनन आप सोच रहे होंगे कि शायद यहाँ कोई खौफनाक किस्म की आग लगती है, लेकिन ऐसा नहीं है। दरअसल इस वादी का ये नाम सुर्ख सैंडस्टोन की शक्लों से आया है। पार्क के पुरकशिश मकामात का मरकज़ अक्सर सूरज की अक्कासी करते वक्त आग की लपेट में नजर आता है, जो कदीम चट्टान से निकलते हुए निवाडा सूरज की तरफ उठते हैं। ये आग की वादी सयाहों के लिए बंजर और ज़िंदगी से खाली मालूम हो सकती है, क्योंकि ये दिन के वक्त बहुत गर्म होती है और ये वादी जंगली हयात से भरी पड़ी है। नंबर एट, लसलिनस डिटोरोवियाजा। यहाँ दुनिया की कुछ ऐसी झीलें हैं जिनके अजीब रंग हैं। ये चमकदार सुर्ख या गुलाबी रंग की दिखती हैं, जो नाकाबिले यकीन हद तक जहरीली हैं। अगर आप इसमें डुबकी लगाते हैं तो इस पानी की एक लेयर आपकी स्किन पर नमूदार हो जाती है। जब आप टूरो वियाजा को ऊपर से देखते हैं तो ये एक ज़बरदस्त स्ट्रॉबेरी मिल्क शेक जैसा लगता है। कहा जाता है कि ये जादुई और नाकस अज्जा हैं जो इस जगह को अजीब रंग देते हैं। ये जगह वाकई दुनिया में ज़िंदगी के सबसे दिलचस्प हकायक में से एक है। Number nine, wooden shoe tulip farm. शुमाली इथोपिया में डालोल कई तरह की तहजीबों का सफाकाना मंजरनामे का एक वसी अरीज़ इलाका है। ये हकीकत में उबलते हुए नमक से बनी दुनिया है। इसका औसतन दर्जा हरारत दुनिया के सबसे कम और गर्म तरीन हिस्सों में से एक होने का एजाज़ रखता है। ये उबलते गर्म चश्मों से घिरा हुआ है, जो गर्म मादनियात और जहरीली गैस के बुलबुलों को सतह पर लाते हैं। ये इंतहाई सख्त और नाकाबिले माफ़ी माहौल है और यहाँ बड़ी मुश्किल के बगैर पहुँचना तकरीबन नामुमकिन है। नंबर टेन, कैनोला फ्लावर्स। ये पीले रंग के फूल चीन के इलाके यूनान में वाक़ हैं। आप जहाँ तक अपनी नज़र दौड़ाएं, दूर दूर तक आपको चमकदार येलो कैनोला फ्लावर्स के खेत नज़र आते हैं। ये फूल कुकिंग ऑयल और शहद की मक्खियों की वजह से भी मकबूल है। इंतहाई शानदार लेकिन चमकदार पीले रंगों के फूलों को देखना वाकई एक हैरत अंगेज़ और ख़ूबसूरत नज़ारा देता है।
So friends, I hope you like this video. Make sure to subscribe before you go. मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।